अब दोस्तो यहाँ पर यह बड़न आप देखिए यह बी सेंटर में है ओके अब यानि यह दून फिली आपर हो रहा है अब दोस्तो यह पर हेरलाइट हम यह व्यांप करто के हैं यहाँ द्लैट हम यह पर आन कर चुके है ओके अब दिखाएता हूं सामने से मास्तों अब दोस्तों को हम और आपके अड्म करते हैं जोस्तों अब यह विलाइट नहीं करके ठेख लिए हैएब दोस्तों इस वाले बटन को हम सेन्टर में करेंगे तो यहां पर कोई रिली स्ञेयर यहां पर वर्क नहीं करेंगा अब जिससे कंपनी का है वेजिसे ही यहां पर चलेगा ओक्य। जान्यानि कंपनी का ही छाईड यहां से ऑण-फ हो जाएगा और हासे से वर्ण peng Rec. कैसे हो जाएगा अब दोस्तों इस वाले बटन को हम निचे एक साइड में करेंगे चलिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ यह अभी कैसे वर्ग करता है जैहिन दोस्तों आज किस यूडियो में हम डिवल हेड लैम के लिए एक वायर लूम डिजाइन करने वाले हैं जो आप देख सकते हो यह कंपनी का जो हेड लाइट लगा है उसके बाजू में यहापे दो हेड लाइट हमने यहापे लगाये हैं ठीक है तो दोस्तों इसी के लिए आज हम एक वायर लूम डिजाइन करने वाले हैं और साथ में जो हमने यहापे जो फॉग लाइट जो लगा तो इसका भी मैं पहले से एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपको इसका complete details और इसका price वगड़ा वो सब जाना है, तो आपको वीडियो देख लिजिए, और इसका हमने कैसे installation करना है, वो भी मैंने complete वीडियो में दिखाया है, तो आप जाकर कि वीडियो देख लिजिए, मैं लिंक आपको इसका description में दे दूँगा, तो दोस्तो आप वीडियो complete देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इसका complete वायरलूम का जो circuit है, वो मैं complete अमें आपको सब वायरलूम complete बना के दिखाने वाला हूँ, वो साथ में इसका जो circuit diagram है, वो भी मैं आपको दिख तो दोस्तो इस channel को subscribe जलू कर लिजे, क्योंकि यार इसे एक से बढ़करी वीडियो में हमेशा लाता लेता हूँ, इस channel पर, तो चलिए जल्दी से वीडियो को शिरू करते हैं, आप वीडियो में बना सकते हैं, तो चलिए दोस्तो जल्दी से इस वायरलूम को हम अभी बनात कि कोई भी आप वायरलूम डिजाइन कर सकते हो, चाहिए आपका brake light के लिए पिछे का यानि अगर आपके पास 4-Euler है, अगर उसका आपको brake light, indicator light पिछे का जो section जो आता है, उसका अगर वायरलूम बनाना चाहते हो, तो वो भी आप आप आसानी से बना सकते हो, तो फिर आप होन के लिए अगर बनाना चाहते हो, अपने बाई के लिए या फिर अपने गाड़ी के लिए, तो आप अगर होन का जो होन जो आते है, तो अगर उसका भी आप वायरलूम बनाना चाहते हो, तो वो भी आप आसानी से बना सकते हो, यानि आप कोई भी वायरलूम आप आसानी से बना सकते हो इस वीडियों को देखिए क्योंकि सब का तरेका से यह होता है बस हमें उसका सरकीट पता होना चाहिए कि क्आपकुंसी वयर हमें कहा से नि McMननने कreπ ich कौन सा वाइलर का आपड कहा से नकल जाना है और देना है ठीक है तो उस प्रकाल से हम कोई भी वायरलूम बना सकते बस उसका हमे इस सर्कीट आना चाहिए सर्कीट हमें audio को का होना चाहिए ठीक है तो दोस्तों इस crec हमेंistem जो dual headlamp जो होता है उसी के लिए हम उसमें wireloom बनाएंगे ठीक है तो उसके लिए हम यहाँ पे dual headlamp यहाँ यहाँ पर यूज करेंगे विद यह कपलर ठीक है यह आपको मिल जाता है market में और साथ में हम यह spring pipe यहाँ यूज करेंगे देखो दोस्तों यह spring pipe जो है इसे आपको कैसे यूज करना है मतलब आपको size के कुनसी वाला size यह आप यूज करना है तो दोस्तों यह आपके wire पर depend करेंगा ठीक है यह फिलाल मेरे पास 14-15 mm का जो spring pipe जो होता है तो यह मैं यहाँ यहाँ पर यूज करना हूँ 15 mm के आसपस है ठ बाकी और बाकी में 1 mm का भी यहाँ यहाँ यूज करने वाला हूँ और जो बैट्री का positive और negative जो हम लाने वाले है तो उसके लिए में ज्यादा mm का यहाँ यहाँ यूज कर रहा हूँ ठीके 6 mm या 7 mm आप यूज कर सकते हो ओके उस प्रकाल से आप यूज कीजिए अपने require ल दोस्तों यहाँ पर 2.5 mm यूज करेंगे तो इस पर हम 150W के जो दो अगर चलाएंगे तो भी इस पर कोई problem नहीं आएगा ठीके क्योंकि यह काफी अच्छा लोड क्यारी करता है और आपका wireloom कभी भी खराब नहीं होगा ठीके तो आपका wireloom काफी अच्छा long life तक चलेंग दोस्तों इसमें हम dual headlam का wireloom complete बनाएंगे उस साथ में fog light का भी connection निकालने वाले है तो उसके लिए हम यह wire यहाँ यहाँ यूज करने वाले है ठीके मैं आपको complete दिखाऊंगा कि यह कैसे करना है और दोस्तों यह इसका रिले और दोस्तों यहाँ पर हम दो fuse हम यहाँ देखिए कुछ इस प्रकार से यह solar company का fuse है तो यह fuse holder हमें यहाँ यहाँ यूज करना है ठीकी इसमें कि यहाँ फ्यूज लगा होता है ओकी यह circuit breaker के लिए दोस्तों अगर आप भी यह purchase करना चाहते हो इस type की fuse holder मैं तो यह offline purchase किये है लेकिन आप इसे online भी purchase कर सकते हो मुझे अ आपके साथ share जरूर करूंगा description में देदूंगा ठीके बस मुझे link मिल जाने होना ठीके तो मैं आपके साथ share जरूर करूंगा तो दोस्तों हम यहाँ पर इसे control के लिए एक switch भी हम लगाने वाले है तो उसके लिए मैं थोड़ी सी यहाँ पर copper का ही wire use करूंगा लेकिन इसका पीचारता हूँ तो चलिए दोस्तों जल्दे से अभी हम wiring शुरू करते हैं तो देखे दोस्तों पहले हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पर जो हम स्प्रिंग पैप यहाँ यूज करने वाले है 15 mm का यह फिल 14 mm का जो ठीक लगे वो तो दोस्तों देखो हमें क्या करना है य कि बैटरी का और हिल लाइट के बीच का जो डिस्टंस यह वो आपको क्याल्यट करके फिर इस टाइप से आपको यहाँ पर निश्यान लगा लेना है देखो मैंने यहाँ पर टेप लगा दिया है और मैंने यहाँ इसे अच्छे से यहाँ पर मैंने टैग भी से लगा दिया तो दोस्तों देखो यहाप इसका जीली के लिए यहाप यह सप्ला निकल जाएगा ओके यह जीली यहाप निकल जाएगा और साथ में फ्यूस होल्डर भी हम यही पे निकाल देंगे और यहापर मैं पॉयंट छोड़ने वाला हूँ दोनों बैटली का पॉजिटीव और निकल जाएगा अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हे तो देखिए दोस्तों यहापर हमें बैटली का निकल निकल जाएगा तो ऐसे इस प्रकाँ से मैंने यह रखा है कि बैटरी से हमें सपोर्त अभी बैटरी हमारी एक जगा पर है तो बहां से हमें रिले के ओर जब हम वायरलूम लेके जाएंगे तो उसका डिस्टंस हमें क्यालविट करके फिर उतना हमें डिस्टंस यहापर हमें यह निशान लगा कहलें लिने हैं ठीक है उस पूरकासिस आपको यी करना है को फोर दोस्तो जहां पर हां को सवीच लगाना है गाड़ि के अंदर इस यानि को ऑन ओफ करने के लिए तो उ सके लिए हम एक अलग जो हम लगाते हैं हमारी बुलोरों के लिए जो हम एक्स्ट्रा हेडलाइट जो लगाने माले है यह लगा दिये हैं हम तो उसके उपर में पहले से एक वीडियो बना चुका हूँ कि यह के से लगाना है तो उसका वीडियो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा लेकिन मैं उसी के लिए एक वायरिंग का यानि वायरलूम यह बना रहा हूँ तो दोस्तों यह एक्स्ट्रा जो हमने लगा है है हालोजन हेडलाइट तो उसके लिए ही यह वायरलूम हम डिजाइन कर रहे है ठीक है और साथ में हम उसमें फॉग लाइट भी लगाएंगे एलेडे वाले तो द दोस्तों यह एक्स्ट्रा लाइट से इसलिए हम इसे कंट्रोल करने के लिए यहाप एक dpdt type का rocker switch हम यहाप यह यहाप युज करने वाले है आप चाहो तो क्वोई भी यूज कर सकते हो ठीक आप यहाप इस PDT भी आप यहाप यूज कर सकते हो कोई प्रव्लम नहीं या फिर आप गेल स्विच भी यूज कर सकते हो तो दोस्तों यह इसका end point है अभी यहाँ पर एक point हमें निकालना है क्योंकि यहाँ पर हॉलोजन के लिए यहाँ निकलेगा हॉलोजन हेल लेम के लिए बिए हके अब हमें इस प्रकार से यहाँ यहाँ पर आये हैब हमें इसमीश यहाँ पर प्लस करना पड़का हमें इहां से इसकरisc क्लिए अडिक हो जाएगा फिर यह نेगिटिव ग्राउड यह और हम यहां पर यहां पर यहां से पास करवाते हैं जहां पर हम उसे लेके जाएंगे और वहां पर हम उसे निकाल देंगे जहां पर हम यहां पर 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 यहां यहापे निकलेगा तो यहापे हमें यह दो नो वायर चाहिए ठीके और यह दो नो वायर यहापे इसका कुछ काम नहीं क्योंकि यह होलोजन बल्प के लिए ठीके तो इसे हम क्या करेंगे यहापे हमारा होलोजन का जो पॉइंट है हम यहापे इससे निकल देते हैं क्योंकि यहाँ पर निकलने वाला है यही पर light का connection आ जाएगा तो इसे हम यहाँ पर निकाल देंगे दोस्तो जी लेके लिए हम यहाँ पर ground यहाँ पर निकाल देना है यहाँ पर जी लेकल लगता है लेकिन वो switching से हम pass करवाके लेके आने वाले है देखो यह वाला होता है इसका ground ठीके यहाँ इसका connection दिया होता है जो T2 जो टर्मेल होता है यह इसका ground होता है ठीके तो उसे हम negative देना पड़ता है लेकिन battery का negative हम यहाँ पर नहीं देने वाले है क्योंकि हम switch से pass करवाके लेके आने वाले है negative supply को ओके तो हम यह negative हम यह लेके पास नहीं लेके जाएंगे हम इसे यहाँ से निकाल देखो यह जो हमने low और high beam के लिए जो हमने निकाले थे यह हो गये यहाँ यहाँ लेकिन इसके लिए यहाँ निकालना पड़ेगा यह वाला वायल तो यह हम यहाँ से थोड़ गांगे खुच किच के यहाँ से यह पर जोइन लगा देनगे ठाब यहाँ यूदाय लेना है और यहाँ पर हम इसे कट कर देंगे ठोड़ चलन अ ठीके अभी दोस्तों यहाँ पर हम इसे A से जॉइंड मारेंगे यहाँ पर एक और वही 2.5 mm का हमने यहाँ यहाँ पर एक वायर लिया है वह इसे हम अच्छे से यहाँ पर जॉइंड लगा देंगे ताकि negative भी यहाँ पर हमें मिल जाए दोस्तों आप इससे directly ground से भी ले सकते ह हो लेकिन मैं आपको सुझेश करूँगा अगर आपको powerful अगर उसका brightness चाहिए head lamp के लिए तो आप बैटरी से directly ground लेकर directly headlight को दीजिए वायर लगा के ठीके तबी अच्छा ground उसे जाता है तो अच्छा brightness के साथ हो fully brightness का चैम केगा आपका halogen bulb ठीके आपको यह भी चीज हो आप directly body का earth मत लीजिए यहने जो heavy load जो है उसे आप earth मत लीजिए body का आप direct battery से negative supply लेकि आईए और उससे दे दिजिए ठीके हो और निक लिए भी हमसे ओही करते है ओके अभी यहापे हम tape कर देते है ठीके अभी हम इससे इस तरब खिचेंगे उसे joint अंदर यहापे चला जाएगा ठीके तो दोस्तों यह आपका यहापे तीनों point यहापे बराबर निकल चुका है यह halogen bulb के लिए अब दोस्तों यहापर जो बचा वायर काटने से पहले आप एक बार यहापे चेक कर लीजिए जहापर आपको रिली लगाना है वहापर यह कितना वायर यहापे निकल चुका तो बस आप अभी यह बचा जो आयर है इसाइड में तो इसे अभी हम यहापे काट देंगे अब दोस्तों यहापर एक पीस हमें यहापे इतना एक तुकडाए हम यहापे लेना है spring pipe का और इसे हमने यहापे cross एसे cut कर दिया है ठीके अभी हम इसे यहापर lock कर देते है ताकि कि यह point यहापे safely यहापे हो जाए और अभी हम यहापे tape लगा जेते हैं अब कुछ उसे यहापे tape लगा रहे हैं देखिए यहापर यह प्याख हो चुका है अब दोस्तों यहापर जो इसका end यो है यह हमने हम यह आसे tape से by followers कर देना है ठीके और यह side का भी यहापर क्यूंकि यह point यहाप Gosh हो चुका है प्यबी हमने इसे end इसका end है यह हमने यहापर लगा के ऑक इस परकार से अब दोस्तो यह हमारा fog light हो गया last वाला तो उसके बाद में extra halogen head lamp उसके लिए यह हो गया okay ground high beam और low beam ठीके इस प्रकार से अब दोस्तों उसके अब पीछे के साड़ हम reverse आएंगे तो दोस्तों देखो यहाँ पर एक और point हमें यहाँ पर निकालना पड़ेगा यह हमारा head lamp है ठीके तो उसके लिए भी हमें high beam और low beam और साथ में ground हमें यहाँ पर निकालना पड़ेगा तो देखो हमने बिल्कुल उसी तरीके से हमने यहाँ पर joint हमने लगा के यह हमने यहाँ यहाँ पर यहाँ पर निकाल दिये है ठीके आपको क्या करना है friends यहाँ पर फ्ड़ेसा एसेड में ठीके तो यह अच्छे से ही यहाँ पर fit हो जाएगा यवी हम इसे अच्छे से आंदर की सेड में हम यहाँ पर कर देते हैं अब दोस्तों यहाँ यहाँ पर यह लग यह प्वाण्ट यहाँ पर निकाल अब दोस्तों यहां तक हो जाने के बाद अभी हम क्या करेंगे अभी हम जो switch का जो सपला है उसे हम पहले लगा लेते हैं ठीके अब दोस्तों यहां पे वायर लूम का जो दूसरा जो end है इसके तरब चलते हैं जहां पर हमारा switch लगने वाला है क्याबिन के अंदर तो यह रहा हमारा यहाँ पर स्वीच का हमें पॉइंट निकलना है तो अभी हम यह वायर दोनों वायर हम यहाँ से पास करवाएंगे तो दोस्तों यहां से अभी हमने यहां तक हमने यहां पर इसे निकाल दिया है ठीके अब दोस्तों यहां पर एक और में पॉइंट यहां पर निकालने वाला हूँ तोल होल्ड के लिए क्योंकि जो गाड़ी का जो बहुंट है उसके लिए एक LED वहां पर निकालना है तो उसके यहाँ पर देखुए, अब यहाँ पर हमें गयाटर का जो positiva अपला है, बड़ा बाला वायर, वहाँ में ले की जाना है delay तक तो अब हम यहाँ पर यहाँ से बैरतरी का जो positive wire है, वह हम यहाँ से लगा देंगे अब दोस्तो इसे भी हम यहापमे टेप कर दिया है फिर यहां से पास करवाते हैं इसके साथ में तो दोस्तो हमने यहाँ से बैटरी का पॉजिटिव वाइर हमने यहाँ पे लगाया था जो बड़ा वाला बैटरिक पॉजिटिव वायर है यह हम निर्गाया था अभी हम इसे यहां से निकलते हुए अभी हमने यहां तक इसे लेकर आये है ठीके अब दोस्तों यहा पर हमें बैटरिका नेगेटिव भी साहत में लेके जाना है ओके तो उसके नेगेटिव के लिए ह हम यहां पर लागाने वाला है यह वाला तो यह भी हम यहां पर करके सब्साने अफर्वर्र करोंone जहाँ पर हमें टुल होल का एक पॉइंड हापर निकलना है वहाँ पर ये निकल जाएगा, ओके तो हमें रिले के पास ही अभी इस से निकलना होगा, थोकि दोस्तों इस प्रकाल से मैंने सारी वायरिंग यहाँ पर पेक कर दिया थी, यह हमारा switch के लिए यह हमारा यहापे हमारा switch लग जाएंगा जो कि fog light और इस वाले लिले का negative supply यहापे यह control करेगा खेके तो यह यहापे switch लग जाएगा अब दोस्तों यहापर यह हमारा battery का positive terminal यह उसके साथ यहापे connect हो जाएगा और दोस्तों यह हमने क्यों निकाला है तो यह हमने जापे हमारा बुल्य रोका जो bullet के लिए जो light लगाने वाले हैं LED वाला तो उसके लिए हमने यह निकाला है दोस्तों यह हमने डालिक लिए निकाला है यह positive यह वाला डालिक हमने इसके साथ connect किया है ठीके और यह ground के साथ अब यह positive बैटरी के positive यहापर connect हो जाएगा अब आगे देखिए अभी यहापर यह वाला negative के साथ यहापर connect हो जाएगा ठीके तो दोस्तों इस प्रकास से हमने सारा wiring यहापर इसका प्याक कर दिया है अब दोस्तों यहापर देखिए अब यहापर हमारा रिले अभी हमें लगाना है ओके तो दोस्तों जो extra halogen headlamp जो हम लगाने वाले है तो उसके लिए तो हम यह वाला रिले हम यूस करेंगे ठीके लेकिन जो fog light के लिए आप रिले भी यूस कर सकते हो यह fill आप directly switch से वहापर उसे supplies छोड़ सकते हो positive supply ठीके लेकिन मैं यहापर र 10 ampere का जो रिले आता है 12 volt 30 ampere का वह भी आप यूस कर सकते हो लेकिन मैं PCB mounting रिले यूस कर रहा हो क्यूंकि वह फिलाल अभी मेरे पास नहीं है वह के साथ है वह मैं आपको दिखा दूँगा तो देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार का वह रिले आता है होन के लिए तो आप यह भी यूस कर सकते हो अपने fog light का connection के लिए यानि fog light को on off करवाने के लिए ठीके तो यह single type करी लिए होता है यानि यह spd type करी लिए होता है sorry spd type करी लिए होता है okay या फिर आप यह साभी य पास लिए पड़ेगा तो दोस्तों यह तो फिलाल मेरे पास यहाप एक खराब है तो इसकी जगापर में pcb mount लिए यूस करने वाला हूँ वह भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा video में उसे कैसे यूस करना है तो दोस्तों यह जो दोनों battery का जो positive और negative जो सफलाई यहापर आ इसमें ही यह जोइन को हम यहापर इसे अंदर की साइड में कर देते हैं ओके और यह आपका positive और negative यहापर हम एक point छोड़ देंगे क्योंकि जो दुस्ता जो company का जो headlight के लिए जो सफला जाएगा positive और negative तो उसके लिए मैं यह point में यहापर निकार जाओ ठीके आप अगर न तो दोस्तो इस प्रकार से में यहापर जाएंट लगा दिया है अब मैं इस यहापर टेप करके फिल यहापर भी एक point में यहापर छोड़ देता हूँ ठीके यह हम यह company का जो headlight है बुलेरों के लिए तो उस headlight के लिए हम positive supply हम इससे देने वाले है ठीके और साथ में हम horn चल जाप जीले है ठीके यह positive supply फिर आपका यही पर निकल जाएगा क्योंकि यहापर आपका यह वाला जीले लग जाएंगा अब दोस्तो यह negative अभी यहापर निकल चुका है यह point में यह बढ़ा लेता हूँ अब दोस्तो यह वाला point यहापर निकल चुका है अभी यह battery का positive negative आपको यहापर मिल जाएगा आप अभी यहापर horn के लिए उसकर सकते हो यह फिर headlamp के लिए आप यह उसकर सकते हो बहुत ही simple है देखें यहापर इसका connection दिया है ओके अभी हम इसे A से पकड़ेंगे ओके अब देखो दोस्तो यहापर EL1 यहापर load 1 ठीके अभी यह T1 यहापर हमें बैटरी का positive terminal यहापर करना पड़ेगा देखो EL1 जो है friends हमारा gray color का wire ठीके T1 हमारा यह red wire जो कि बैटरी के positive में यहापर लग जाएगा और L2 यानि यह वाला wire ठीके इस प्रकार से इसका यहापर connection दिया है और दोस्तों यह बाके जो बचे है S1, T2 और S3 तो यह नीचे के wire हो गए यह हो गया हमारा S1 यह हो गया हमारा T2 और यह हो गया हमारा S2 ठीके यानि switch 1 switch 2 वो center वाला यह ground के साथ लगता है लेकिन यही हम switch में लगाने वाले है जो कि हम अंदर में यानि body में अंदर हम cabin में हम यह वाला switch हम लगाने वाले है ठीके तो इसे हम negative यहापर cut कर देंगे okay तो negative इस switch के साथ हम यहापर cut करना होगा तभी यह हमें on या फिर off हम इस relay को अब देखें यह वाला जो wire है friends यह वाला wire यह अभी हम battery के positive में हम connect करेंगे एक fill low beam के लिए और यह वाला fill high beam के लिए ठीके तो इस प्रकार से इसका connection करते है चले अभी में आप पूकर के दिखाता हूँ अभी हम पहले क्या करते है देखो पहले हम इस fuse holder को हम यहापर connect कर ल तो दोस्तों यह दोनों fuse holder हमने यहापर connect कर दिये है okay EL1 और EL2 के साथ देखिए यह battery का positive के साथ यहापर यह लग जाएंगा okay अभी यह EL1 उसके साथ में एक fuse holder और EL2 उसके साथ में एक fuse holder अब दोस्तों यह दोनों fuse के यहापर बचे है ठीक है अभी यह wire का पर लगेंगे तो यह wire हमारे यहापर यह लग जाएंगे okay एक high beam के लिए और एक low beam के लिए बहुत ही simple connection है okay अब दोस्तों यह दोनों जो fuse holder है इसमें हम यहापर यह से लगा जेते हैं यह यहापर lock में यहापर fit हो जाता है okay यह भी यहापर fit हो चुकी है तो दोस्तों यहापर भी हमें battery का positive निकालना पड़ेगा okay यह वाला connection क्योंकि लिले के जो T1 जो terminal है यह वाला इसमें हमें देना है यानि यह red wire में ठीके तो इस red wire में हमें battery का connection देना पड़ेगा positive वाला तो T1 connection यह रहा तो इसमें positive सब्ला देना है तो दोस्तों यही wire को हमने यहापर एक और wire यहापर लगा लिये है यहापर joint हमने कर दिया है ठीके तो इसे अभी हम यहापर प्याक कर जेते है और यहापर भी हम थोड़ासा spring pipe हम यापर लगा देते है okay फिर हम आग का connection करेंगे तो दोस्तों हमने यहापर पाइफ यहां पे spring pipe हमने यहां पे लगा दिया है और अच्छी से tape कर दिया है ठीके अभी यह point यहां पे निकल चुके है अब दोस्तों यह रहा हमारा बैल्टर का positive ठीके इसी वाइच सथ हमने यहां पे connect किया है जो कि हमारा यह बड़ा वाला wire है ठीके तो दोस्तों अभी क् करेंगे देखिए अभी यहां पे जो fuse holder का जो एक एक जो wire जो बचा है ओके यहने एक high beam के लिए और low beam के लिए तब दोस्तों यह जो wire है यह दोनों wire हमें यहां पर connect करने होंगे ठीके तो देखिए दोस्तों इस प्रकाल से हमने यहां पे fuse को यहां पे series में कर दिया है ओके energy से ही यहां से supply आ जाएगा देखो यहां पर battery का positive लगेगा और यहां पर इन दोनों wire में से high beam और low beam के लिए यहां से supply जाएगा 12 hold तो यह दोनों supply इस fuse से पास होके फिर हमारा wire loop में यह चला जाएगा ओके और फिर हमारा जो halogen bulb का जो connection हमें निकाला है यहां पर यह दोनों अबी फ्रेंड्स अभी यहां पर इसे positive देना पड़ेगा battery का positive ओके अभी यह वाला कुण सा pin है T1 ठीके तो T1 pin को हमें battery का positive हम दे देते हैं अब दोस्तो positive हमने यह वाला wire हमने यहां पर extend किया था तो इसे ही हम यहां पर cut करके हम इसे यहां पर joint कर देते हैं अब दोस्तों यह तो होलोजन बल्प के लिए यह काम हो गया अभी ओके लेकिन जो हम fog light जो लगाने वाले है LED वाला fog light तो उसके लिए हमने यह वाला plus point हमने यहां पर रखाए ठीके तो इसके लिए हम एक PCB PCB mounting जो रिले होता है वो रिले हम यूश करने वाले है हम यह type का रिले हम नहीं यूश करे लेगा ओके तो यहां से हम एक positive supply निकाल के रखेंगे और दोस्तों यह हमारे दो switch के wire है इसका भी connection में अभी आपको करके दिखाता हूँ फिलाल हम इसका connection कर लेते है तो दोस्तों यहां पर join आपको कैसे मारना है देखो join यहां पर कैसे करना है जो conceal fitting में जो use होता है conceal little fitting में वही join आपको यहां पर use करना है ओके वह join यहां पर better work करगा क्योंकि यह join निकलता नहीं है इसलिए आप वही join use किजिए इसे पकड़ना है और star को अच्छे से आपको मोड़ देना है अब यह side इसे round shape में यह इसे घुमा देंगे यह अच्छे से आपी fit हो जाता है ओके अब देखें दोस्तों यह काफी अच्छे से आपी join अभी हो चुका है ठीक है अभी कितना भी खिचेंगे तो यह नहीं निकलेंगा ओके इस प्रकार से यह join होता है यही join आप use किजिए हर जगा प तो दोस्तों यह join आप द्यान से देख लीजे काफी simple है ओके आप थोड़ा सा रीवस करके देख लीजे एक बार बहुत ही simple है और यही join आप use किजिए सारे joints में ठीक है अब इसे हमें tape कर देते हैं अब दोस्तों यहाँ पर एक और हमें wire हमें यहाँ पर लागाना करने वाल है क्योंकि देख हुआने में क्यों यूश कर रहे है क्योंकि fog light का ज्याता load नहीं है LED है इसलिए ठीक है अभी हम यह भी यहाँ पर इसे हम connect कर देते हैं अच्छे से और फिर हम यहाँ पर tape कर देंगे अब दोस्तों यहाँ पर हमने यह वाला wire निकाल दिया है fog light के बैटरी से इसमें यहाँ बैटरी कर से यह यहाँ पर आपका tool hold आ जाएगा ओके और जिसे हम यह अभी रिले को हमें लगाना पड़ेगा चले अभी मैं आपको आगे connection करके दिखाने वाला हूँ अभी हमें इसमें एक रिले यूश करेंगे तो दोस्तों हम यह वारा रिले यूश करने वाले हैं जो के PCB Mountain Relay होता है जो के इन मुदर्स वगरा में यह यूश करते हैं ठीक है तो हम यह यूश करने वाले है अब दोस्तों यह भी काफी लांग लाइक चलता है इसका क्योंकि मैं परस्टनली में इसे कई जगा पर मैंने यूश किया है मैंने मेरी बाइ तो यह अच्छा चलेगा वरना है बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं तो चलिए फिलाल तो मैं अभी इसे ही लगाने माला हूँ चलिए इसका क्नेक्शन भी मैं आपको करके दिखाऊंगा अब दोस्तों पहले क्या कर लेते हैं देखिए अब दोस्तों यहाँ पर इसका क्न कर जाएंगा तो यह रहे यह वाली वायर ठीके स्विच के लिए एस वन और एस टू अब दोस्तों से इंडर वाला नेगेटिव हमें ग्राण के साथ करना पड़ेगा लेकिन हम यहाँ पर इसे जब हम जरूरत पड़ेगी तब हम इसे आन करेंगे तो हम यहाँ पर क्या करे आया है वायर लूम में तो यह वायर से हम इसे कंट्रोल करना है तो दोस्तों नेगेटिव से हम इसे कंट्रोल करेंगे इस स्विच के साथ ठीके चले पहले हम कर लेते हैं फिर मैं आपको प्रैक्टिक लिए दिखाऊंगा जब मैं इसे इंस्टॉल कर दूंगा बलोर में त अब हमारा T2 terminal यानि ground यह हम इसे इस orange wire के साथ connect कर देते हैं ताकि जब तक हम switch से switch से हम जब तब negative supply pass नहीं करते तब तक यह delay यहाँ पर on नहीं होगा ठीक है इसलिए हम यहाँ यहाँ पर पड़ेगी तब ही हम इसे on करेंगे ठीक है तो दोस्तो यह अभी यहाँ पर connect हो चुका है यह वाला wire औरेंज कलर का wire तो दोस्तो इसे इस वाले relay का जो coil का connection है coil का negative यह T2 terminal को इसे negative supply हम इसे दे सकते हैं और off भी कर सकते हैं ओके इस relay को control करने के लिए हम यह वाला switch हम यहाँ पर use करेंगे ठीक है तो इससे यह control हो जाएगा और यह wire हम का पर लगाएंगे डारेकली हम cabin के अंदर हम लगाँगे steering के पास आप दोस्तो यह तो हो गया इसे हम tape कर देंगे अब दोस्तो यह वाला जो wire बचा है तो दोस्तो यहाँ पर हम यह वाला के लिए यूज करने वाले है तो इसकी कोईल के लिए हम ये वाला बाय से निगिटिव सप्लाई यहाँ पर हम इसे देने वाले है ओके और इसे पॉजिटिव सप्लाई हम कहा से देंगे तो दोस्तों पॉजिटिव सप्लाई हम क्या करेंगे इसी के साथ हम देने वाले है वो क फिल्टीन एंपेल का हम इसमें फ्यूज लगाएंगे, ओके, इसमें ट्यूब टाइब का फ्यूज होता है, अब दोस्तो हमें यहापे दिल्ले लगाना है, ठीके, इन दोनों वायर में, ओके, फोगलाइड के लिए, तो दोस्तो देखिए यह PCB दिले, PCB मांटिंग दिले, एक ENC, यहने नॉर्मली, क्लोस, और एक ENO, यहने नॉर्मली, ओपन, इस प्रकार से इसका connection होता है, तो चलिए, अब यह हम इसका connection करते हैं, तो फ्रेंट्स, बैटरी का positive हम यहापे लगाएंगे, ओके, common point है, तो इसे हम फेले solder कर देते हैं, ठीके, अब यह common में solder हो चुका है, इसका भी, जो coil का connection है, हम negative ही, यहापे cut करने वाले है, और positive इसे मिलता रहेगा, तो दोस्तो इस relay के लिए हम, जो coil का connection देने वाले है, तो दोस्तो positive supply हम, यह इसे देने वाले है, तो कैसे देना है, यह जिसे ही हम headlight on करेंगे, तो इस relay को positive supply मिल जाएगा, high beam पे भी, और low beam पे भी, दोनों का supply हमें यहापे देना है, किसे देना है, वो beam में आपको दिखाने वाला हूँ, तो उसके लिए हम एक अलग सा जुकाड हम लेके आये है, ठीके, तो दोस्तो यह हमने positive हम पर कर दिया है, बैटरी का positive, अब दोस्तो क्या करेंगे, यह जो positive, positive, जो है fog light के लिए, लोड, ओके, यह अभी directly जा रहा है, fog light की तरफ, यह वाला बायर, ठीके, fuse होके, याने fuse holder से, ओके, अभी यह वाला बायर हमें, यहाँ पर लगाना है, तो यह कहाँ पर लगाएंगे दोस्तो, तो इसे, देखो, जैसे ही यह लिले on हो जाएगा, तो यह इसमें, बारा बायर कारण जाने होना, ओके, याने, इसे, on connection पर लगाना पड़ेगा, याने, normally, open connection पर हमें लगाना पड़ेगा, तो दोस्तों, देखिए, यह तो common हो गया, हमने common यहाँ पर solder कर दिया है, अभी, इसमें से, यह दो पीने जो है, एक ENC है, याने, normally, close और एक normally open, तो हमें, normally open पर लगाना पड़ेगा, याने, क्या होगा, जैसे हम, इसमें coil में, जैसे ही, बारा उल जाएगा, तो यह on हो जाएगा, और हमारे fog light, on हो जाएगी, ओके, तो, इसका हम, ENC और यह नो पता नहीं है, तो इसका हमें, यह नो और यह पता कर लेते हैं, तो उस अब देखें, दोस्तों, यह common पर हम एक pin यहापर रखेंगे, एक probe, यह common पर, ठीके, अभी हम यह दोनों pin यहापर चेक करेंगे, देखें, तो देखें, दोस्तों, यहापर बजर बीप कर रहें, और यहापर नहीं, ठीके, यहापर बजर बीप कर रहें, याने, यह वाला यह जो pin है friends यह वाला pin इसका UNC है ओके याने normally close अभी coil पर कोई voltage नहीं है याने अभी यहाँ से यहाँ पर contact हो रहा है याने यह UNC ठीक है normally close जिसे ही इसका coil में connection आ जाएगा तो यहाँ से यहाँ पर contact हो जाएगा ओके तो यह इसका UNC normally close और यह इसका यह नो याने normally open, ओके तो normally open में हमें यहाँ पर लगाना है जहाँ पर buzzer beep नहीं कर रहा है देखी यहाँ यह नोर्मलड इपर हमें यहाँ पर लगाना है तो यहाँ पर हम इस वार को यहाँपर solder कर देते है तो दोस्तों आभी इसका connection हो गया है ठीक है अभी हमें coil का connection करना है अब दोस्तों यहाँ पर हमें तीन डायोड हम यहाँ पर यूज़ करने वाल है इसका नंबर है 1N4007 ठीक है तो हम पर लगाला एक डायोड यहाँ पर लेते है अब दोस्तों इसका जो silver ring है देखिए इसका silver ring यह साइड में है ठीक है और यह इसक कैथोर, silver ring आपको यह साइड में है तो इसे हम coil में हम यहाँ पर लगाना होगा इसे coupling के लिए हम यहाँ पर लगाना पड़ता है तो इसे हम यहाँ पर solder कर देते है पहले तो दोस्तों हमने यहाँ पर diode को यहाँ पर solder कर दिया है ठीक है अब दोस्तों यह जो positive color का sorry यह जो white color का जो wire बचा है जो कि हम switch के लिए cabin में लेकर जाने वाल है steering के पास तो इसे हम negative control करेंगे ओके तो यह हम का पर लगाएंगे दोस्तों यह हम coil का जो negative supply है अब negative supply हम का पर लगाते है जैसी हम यहाँ पर diode लगाया है coil के लिए तो negative supply हम का पर लगाना होगा आनोर पीन में ठीक ह जहाँ पर इसका silver ring है diode का silver ring वहाँ पर हमें positive लगाना पड़ता है और उसका opposite terminal याने silver ring का पीछे का side का terminal वहाँ पर हमें negative तो यह negative हम यहाँ पर solder कर देते है फिल रहेगा positive का connection ओके तो इसे में पहले यहाँ पर solder कर देता हूँ ठीके अब यह negative का काम यहाँ खतम हो चुका है याने switch का connection अभी यहाँ पर complete हो चुका है अब दोस्तों यहाँ पर हमें positive का script यहाँ पर बाकी है तो दोस्तों positive के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर दो डायोड हमने देखो यह दो डायोड हमने यहाँ पर और लेना है तो देखिए दोस्तों अभी हमें क्या करना है अब दूस्तों हमने एक solder के से किया है, देखो, silver ring इसका ये side है, ओके, दोनों का silver ring ये side में है, और ये इसका opposite terminal, ठीके, यानि ये anode, ये cathode, ओके, अब हमें क्या करना है, अब दोनों को हमें आपस में मिला देना है, और ये इसका positive बन जाएगा, ठीके, अब हमें इसे paste लगा के, यहाँ पर solder कर देना है, अब दूस्तों यहाँ पर solder का आपके करना है, जहाँ पर इसका silver ring है, वहाँ पर, ये वाला diode का, ठीके, तो silver ring इसका ये side में है, ओके, तो मैं इसे यहाँ पर solder कर देता हूँ, ठीके, अब यहाँ पर solder हो चुका है, प्रपर तरिके से, अब दूस्तों, यहाँ पर diode आपको अच्छे quality के लगाने है, वरला अगर इसमें से अगर एक भी diode खराब हो गया, तो आपका, जब आप high beam करोगे, तो उसके साथ low beam बीचलेगा, और जब आप low beam करोगे, तो उसके problem आ सकता है, इसके लिए आपको यहाँ पर diode अच्छे quality के लगाने है, ठीके, और लगाने से पहली से आप check कर लीजे, इसे किसे check करना है, यह भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए multimeter को diode mode पर यहाँ पर set करना है, ओके, देखिए, यहाँ पर diode mode, अभी हमें किसे check करन है, तो देखिए, यह positive जो probe है, यह वाला पीछे की side में लगाएंगे, यहाँ से, और silver ring की तरफ हम यह वाला लगाएंगे negative, तो देखिए, यह इसका continuity मिल रहा है, यानि यह वाला diode अभी ok है, अभी विसे ही, यह भी हम check कर लेते हैं, ok, यह भी ok है, तो इस प्रकर से दोस्त से reverse अगर लगाएंगे, देखो positive हम silver ring की तरफ लगाते हैं, और दूस्त वाला एसे लगाते हैं, तो यहाँ पे continuity इसका नए आना चाहिए, resistance इसका नए आना चाहिए, ok, देखिए, नए आ रहा है, तो यह diode ok है, ok, तो इस प्रकर से इसे check किया जाता है, तो दोस्तों, यहाँ इसका connection अभी लगबग हो चुका है, अभी हम यहाँ पर sleeve लगा देते हैं, अब दोस्तों, इसका connection हमें कहाँ पर करेंगे, तो देखिए, इसका connection हमें, इसकी coil के साथ ही हमें करना है, ok, अगर आप fog light को low beam पर चलाना चाहते हो, तो जो इसका low beam का जो, यहाँ पर connection आएगा, जब आप high beam करें, तो भी fog light चलें साथ में, और जब आप low beam करेंगे, तो भी साथ में fog light चलने को होना, तो आप यह दोनों wire, यह दोनों wire के साथ यहाँ पर connect कर दीजे, और यह आपका, जो, गाड़े के switch के साथ यह connect हो जाएंगे, ok, चलिए, अभी मैं इसे, अच्छे से प यहाँ पर tape लगा दिया है, ok, और यह रहा इसका fuse, इसमें मैं 2 या 3 ampere का fuse लगाना है, तो दोस्तो यह वाला fuse हमें, इसमें लगाना है, यह fuse इसमें लगता है, ok, अभी फ्यूजे में लग चुका है, तो दोस्तो यहाँ पर इसका complete wiring मैंने यहाँ पर कर दिया है, ok, और साथ में fog light, इसका भी मैंने यहाँ पर connection कर दिया है, ठीके, तो चलिए, अभी मैं आपको wire loom दिखा देता हूँ, इसका, तो देखिए, यहाँ पर इसका fuse लगा है, और यह साथ में यह साथ में यह इसका रिले, जो हमने इसका wiring किया था, और यहाँ पर यह इसका coupler लगा है, और दोस्तो यह रहे, इसके switching के wire, ok, देखिए, यहाँ से, इस वाले wire loom में से, यह switching का connection यह आ रहा है, ok, अभी यहाँ से, सीधा, इस wire के थरू, हमारे रिले के लिए, यह यहाँ पर जा रहा है, ok, अब दोस्त करना है, और मैं आपको circuit diagram में दीखा दूँगा, तो दोस्तो यह रहा इसका circuit diagram, अगर आपको कोई question है, तो आप मुझे से जरूर comments कीजिए, मैं reply करने की कोशिश जरूर करूँगा, ok, और यह रहा इसका fog lamp का, यानि जो fog light है, उसका relay, अब इसका भी connection तो मैं आपको दीखा चुका हूँ, और इसे भी हमने दो diode है पर connect किये है, ठीके, अब दोस्तो यह हमने लगाया है, वो वाला रिले है, और यह पहले से जो company के जो headlight है, यह वाले, तो इसके लिए यह वाला रिले यहापर use किया है, ok, और यह वाला जो हमने लगाया है, ठीके, अब दीखिए, य यह बुनट के light के लिए हमने यहापर एक point हमने यहापर छोड़ दिया है, ok, यहापर हम एक LED लगाएंगे, उसका भी बहुत जल्दी में video बनाऊंगा, ok, अब दोस्तो यह वाला wireloom अंदर की side में जा रहा है, अंदर cabin में, तो चलिए अभी मैं आपको switch दिखा देता हूँ तो दोस्तो यह है हमारे switch में यहापर लगा दिये है, ok, चलिए अभी मैं इसे खोल के आपको दिखा देता हूँ, तो दोस्तो यहापर यह देखिए, मैं यहापर यह connection wireloom connection में यहापर लेके आया हूँ, ok, अब दोस्तो यहापर strip negative का, हमने यहापर negative का connection करना है, ok, अब दे वे लियान का रिले ओके अपर छेवाला जो निगकेटीव यहा थे धार को याल करतीव І्समें निग टीकटिव सप्लाइँ बैर्टत का निगरिंव इसे आप बैर्टत के निगरिंव के श्याथ कुछिर के सेंथर में मैंने नेगेटिव को यहापे लगा दिया है ओके यह DPDT टाइप का स्टीच है तो देखिए सेंथर में यहाप róż कर दिया है अब दोस्तो यहापर उपर की साडमें मैंने यह साडमें एक औरेंज बाएर लगाया है और यह साड में यहाँ पर दिखा दिया है ओके रही है आउतलमेरा इस यहाँ शचिए दोने प्रक्षेश यहाँ पर कीः रहाद है । अब दोस्तो हम अभी हम यहाँ पर हेडलाइट यहाँ पर अन करेंगे ओके अब दोस्तो यहाँ पर हेडलाइट हम यहाँ पर अन कर चुके है ओके अब देखिए यहाँ पर यहाँ बीम और लो बीम यहाँ पर हो रहा है अब याप को दिखा जैता हूँ सामने से अब दोस्तो यसवाले बटम को हम उपर की साइड में यहापे करते हैं अब यह उपर की साइड में हो चुका है अब दोस्तो अब यह हमने यहापे फोग लाइड अन करके ठेक लिए अब दुस्तो इस वाले बटन को हम सेंटर में करेंगे तो यहापे कोई रिले यहापे वर्क नहीं करेगा अब जिससे कमपनी का है वेसे ही यहापे चलेगा यानि कमपनी का ही हेल लैट यहाँ से अन अफ हो जाएगा और हाइभी मोरलोबीं यहाँसे हो जाएगा अब दुस्तो इस वड़े बटन को हम नीचा एक साइड में करेंगे चलिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ यह यह आभी कैसे वर्क करता है कि तो दोस्तो इस परकाल से यह व्रकिंग करता है ओके तो दोस्तो इस प्रकार से हमारा यहाँ पर वायरलूम काफेर जैसे यहाँ पर वर्क कर रहा है अब दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक शेल जरूर कीजे और आपको कोई क्योशन है तो आप मुझे बेशे कमेंट्स कीजे तो चलिए बहुत जिल्दी मिलेंगी नेक्स टोर किसी वीडियो में तब तक के लिए जैहिन